Knowledge दुनिया की इस नए वीडियो पे आप सभी का स्वागत है इससे पहले हम लोगोंने Strange Cars और Bikes के उपर वीडियो बनाये थे इसी दोरान आप लोगों में से बहुत सारे ने कमेंच पे हम लोगों को सजेस्ट किये Strange Cycle के उपर वीडियो बनाने के लिए दोस्तो, Cycle एक cheap और pollution free transport है जो इंडिया में भी काफी इस्तेमाल किया जाता है पर कुछ companies और inventors Cycles के डिजाइन में बदलाव करते करते कुछ ऐसी Cycles का डिजाइन बना डाले जो देखने में काफी अजीब है आईए आज ऐसे ही कुछ Cycles के बारे में जानते है लॉपे फिट वॉकिंग बाइक ट्रेड मिल को रस्ते पर ले जाने का आईडिया बले ही अद्भूत लग सकता है पर इसी आईडिया ने ब्रुइन बर्ग मिस्टर को प्रेडित किया जो आज पूरे विश्व में मशूर है इलेक्ट्रिक बाइक और ट्रेड मिल का ये मिश्रन पैडिल्स की जगा इलेक्ट्रिसिटी पे काम करता है इसको चलाने के लिए राइट पैड को प्लाटफरम पे रखकर लेफ पैड से इंपल्स लेना पड़ता है इसके सवारी को ऐसा लगता है मानो वो घर या जिंग पे ट्रेड मिल कर रहे है और ऐसे ही वो बाइक की स्पीड में 30 मिल से ज़्यादा की दूरी तै कर लेते है ये 7.2 फीट लंबा, 1.3 फीट चौरा और 3.9 फीट उचा है छे रंगों में पाए जाने वाली ये बाइक बैटरी से चलती है स्टील की सुरक्षा के साथ आप इसे 2,237 डॉलर में अपना बना सकते है लॉंगेस्ट बाइक निदिल लेंज की ये 117 फीट लंबी बाइक दुनिया की सबसे लंबी 100 फीट की लीमो के भी आगे निकल चुकी है सबसे लंबी बाइसाइकल बनाने की मिशन पे ये डर्ट साइकलिंग ग्रूप ने बहुत जादा अलुमिनियम का इस्तिमाल किया है गिनिस वर्ल रेकॉर्ड में दर्ज होने जैसी ये बाइक सिर्थ दो पहियों पर चलती है और लंबाइ के कारण इसे चलाने के लिए दो लोगों की जरूरत परती है इस बाइक में स्टेविलाइजर्स और ट्रेनिंग विल्स मौझूद नहीं है और ये बाइक बिना मुरे सिर्थ सिदा ही चल सकती है इसकी सबसे खास बात है कि ये बिना किसी चेन सिस्टेम के ही चलती है और इसे चलाने के लिए आपको बस इसके पीछे के पहियों के पैडल्स को स्पिन करना होगा ये एक सारकस यूनिसाइकल की तरह काम करती है चेन की गैर मौजदी की वज़े से इसमें दूसरे बदलाव करने पड़े जैसे की ट्राइंगलर एक्सिस की जगा यहां क्रैंक आर्म एक्सिस की मदद से पहियों को जोरा गया है बाइक चलाने वाला इसे पहले वील्स की द्वारा कंट्रोल करता है पैडल और गीर की ना होने की वज़े से बनाने वालों ने इस बाइक में वील्स को एक साथ लाया है जिसे रस्ते की कोई भी मुशकिल को आराम से पार किया जा सके अभी इसे ड्राइवर की हाइट के हिसाब से दो अलग साइजों में खरीदा जा सकता है इसका basic version 800 डॉलर्स में भी मिलता है जूलाई 2016 की Presidential Ride London ने इससे पहली बार देखा गया इसकी सबसे अलग बात ये है कि इसमें टायर्स नहीं है उसकी जगा इसके wheels एक जैसे दिखने वाले 6 रनिंग शूस से बने है Traveller Steve Biggs ने इस रनिंग शू बाइक को बनाया है Bendy Bike Cycles मज़दार होती है पर folding bikes उससे भी ज़्यादा मज़दार Kenneth Scott ने इस लिस्ट में होश उराने वाली एक नई cycle जोर दी है वो है Bendy Bike एक ऐसी flexible bicycle जो पोल में wrap की जा सकती है Cycle के सारे हिस्सों को एक साथ लोग करने के लिए इसा ही डिजैन किया गया था और अब इसे काफी छोटे स्थानों पर भी रखा जा सकता है Bard of Prey Bike Cycle जहां Arm Bikes में सवारी बैट कर चलाते है वहाँ इसे बिना लेटे नहीं चलाया जा सकता बनाने वालों का दावा है कि इस पोजिशन में चलाने वाले की मेहनत और बैकबोन पर पढ़ने वाला लोड दोनों ही कम हो जाता है इसके कारण बैकबोन की समस्या वाले लोग भी इसका आनन उठा सकते है चलाने वाले की पोजिशन स्विमर्स और उड़ते हुए पंची जैसी होती है लो सेंटर अफ बैगिटी और अलिमिनियम बाडी की कारण ये काफी तेज चलती है 4,800 डॉलर की ये बाइक काफी अधभूत है और चलाने वाले के लिए सुरक्षित भी है क्वीगल बाइक जर्मनी का कर्स्तिन बेटिंग की क्वीगल बाइक बहुती छोटा साइज में फोल्ड किया जा सकता है फोल्डिंग पोजिशन में इसकी साइज बस 55 by 40 by 25 cm होती है जो आसानी से कहीं भी फिट हो जाता है इस कमपनी का दावा है कि क्वीगल दुनिया की सबसे कॉम्पैक्ट फोल्डिंग बाइक है इसकी वजन बस 8.5 kg है और इस बाइक को चलाने के लिए आपराइट पोजिशन में पैडल करना परता है जो एक फिटनिस इससे इसका काम भी करता है ये बाइक 20 km पर आवर की स्पीड तक चल सकती है इसका पहला वील, फ्रेम और हैंडल सब साधरन है पर अगर कुछ अध्भूत है तो इसका पिछला वील जिसकी जगा पे इसके बनाने वालों ने कही सारे मेटलिक एलिमेंट्स को मिला कर एक मकरी के पेर जैसा आकार दिया है इस बाइक में 450 मेटलिक एलिमेंट्स और 120 से ज़्यादा प्लास्टिक फ्लक्स लगाए गया है इस बाइक को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा समय लगा सिर्फ फ्लैट सर्फेस में चलने वाली ये बाइक मार्केट में तो नहीं पर कही सारे एक्जिविशन्स में देखी गई है रेकम्बेंट बाइक इस अजीब बाइक का आकार बाइक कम और लॉन फार्मिचर जैसा ज़ादा लगता है इस बाइक के शुरुवात एक ठटेरा या टिंकर की प्रोजेक्ट से हुई जो अन्य बाइक के टुकरों को जोर कर बनाई गयी थी आज यूएस, यूके और आस्ट्रेलिया में इसके सबसे अच्चे वर्षन्स बनाई जाते है इस बाइक के कहीं अद्भूत शारिडिक लाप भी है जैसे की शारिडिक वजन का प्रॉपर डिस्ट्रिगूशन इसमें पीट, हाथ और कंधे की पोजिशन बहुती आरामदायक होती है पूरा शरीर एक रिलेक्स आकर में कुछ इस तरह होता है कि लंबे सफर के बाद विठकान महसूस नहीं होती एरवाला, एठा ये साइकल दुनिया की सबसे तेज human-powered vehicle के नाम से जानी जाती है हाईवेस पे चलने वाली गाड़ी जैसी तेज इस साइकल की स्पीड 90 miles per hour तक पहुँचती है Todd Rider और Cameron Robertson द्वारा बनाए गई ये aerodynamic bike ने world human-powered speed में 86 miles per hour की स्पीड को पीछे छोरते हुए अपने स्पीड का नया world record बनाया 198 watts से भी कम paddle power इसे 56 miles per hour की स्पीड देती है जो इसे किसी भी existing transportation technology से जाधा स्पीड देती है बहुत एक कम gravity center वाली ये EDA नॉर्मल bike से तीन गुना तेज भागती है चलाने वाला पीट को पीछे करके बैठता है जिसके कारण body pressure कम होकर speed बढ़ जाती है drivers सरक देखने के लिए bike के दो oval shells पर लगे दो video cameras का इस्तेमाल करते है इसकी बनाने वालो ने अजीब bikes बनाने के नए train को अपनाते हुए इसे डिजाइन किया था जमीन और आस्मान में चलने वाली ये तीन wheels की bike में एक turbine, एक engine, एक paragliding जैसी wing है जो आप driver की पीछे एक bag में लेकर चल सकते है इसे चलाने वाला normal pedals और wheels के साथ इसे जमीन पर चला सकता है और मजबूत engine का इस्तेमाल करके हवा पे भी इसके लिए runway की भी जरूरत नहीं परता paragliding wing ही सारा काम करते थी है 74 pounds के वजन की ये bike एक mil उचाई और 24 mil पर hour की speed तै करती है और आप इसे 4800 dollar में खरीच सकते है Bionic Runners ये एक ऐसी bike है जो दौर ये running की नकल करती है इसलिए इसमें सवारी के लिए कोई seat नहीं है पर चलाने वालों की साफधानी के लिए इसमें खास सुविदाय है जो खराब रस्तों में चलने की तकलिफ मिटाती है training machine जैसे दिखने वाली ये aluminium frame की bike को आसानी से मोड़ कर किसी गारी के trunk में रखा जा सकता है इसका वजन करीब 40 pounds है और इसकी कीमत 890 dollars से लेकर 1800 dollars तक है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ अगर आप नॉलेज दुनिया की वीडियो पहली बार देख रहे है तो इस चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लिजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको सबसे पहले मिले कोई सवाल या सुजाओ हो तो हमें कमेंड में जरूर बताईए झ्लाप्स आपको नेस्मान कर लागाया झाल लुड़ के वाले नयाओ लुड़ करेंसे वाला कि वीडियो पाएब कर दो देख